नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी चरित्रहीन स्त्री के अंगों की पहचान। दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। मनुष्य का चरित्र इससे तय होता है कि किसी कार्य के प्रति उसकी प्रवृत्ति कैसी है। वह जो कुछ बनता है अपने सोच विचार से बनता है, अत हमें अपने सोच का ध्यान रखना चाहिए। हम जो प्रत्येक कर्म करते हैं और प्रत्येक विचार जिसका हम चिंतन करते हैं, वे सब चित्त पर अपना प्रभाव छोड़ते हैं। प्रत्येक मनुष्य का चरित्र इन सारे प्रभावों के आधार पर तय होता है। यदि प्रभाव अच्छे हो तो चरित्र अच्छा होता है और यदि ये प्रभाव खराब हो तो चरित्र बुरा होता है। चरित्र निर्माण की इस प्रक्रिया से जहां यह निर्धारित होता है कि कोई व्यक्ति आगे चलकर कैसा बनेगा, वहीं यह भी तय होता है कि इससे भावी समाज और संसार का निर्माण कैसा होगा। भारत में महिलाओं को देवी का दर्जा दिया जाता है। वैसे तो प्रकृति ने स्त्री के भीतर कोमलता, सौम्यता और ममत्व के भाव कूट-कूट कर भरे हैं और अधिकतर महिलाओं में ये भावना होती भी है। लेकिन जिस तरह हाथों की पांचों अंगुलियां बराबर नहीं होती, जरूरी नहीं कि हर स्त्री भी ऐसी ही हो। महिलाओं के सिर पर जन्म से ही ये जिम्मेदारी सौंप दी जाती है कि परिवार की इज्जत पर कभी आंच नहीं आनी चाहिए। जिस तरह महिलाएं कुल की लाज बचाने का काम करती हैं, अपने नैतिक और सामाजिक आचरण को पवित्र रखती हैं, वहीं कुछ स्त्रियां ऐसी भी होती हैं जिनके कर्म कुल के विनाश का कारण बनते हैं। ऐसी स्त्रियों को सामाजिक भाषा में कुलक्षणी कहा जाता है। स्त्री के चेहरे और उसके शरीर पर कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो उसे लक्ष्मी का स्वरूप नहीं बल्कि कुलक्ष्मी करार देते हैं। आज हम ऐसी ही स्त्रियों के बारे में बात करेंगे। शारीरिक संरचना से करें चरित्रहीन महिला की पहचान। यदि किसी महिला की कनिष्ठ उंगली या उसके साथ वाली उंगली जमीन को नहीं छूती या फिर अंगूठे के साथ वाली उंगली बहुत ज्यादा लंबी है तो ऐसी महिलाएं समय अनुसार खुद को बदल लेती हैं। यदि किसी स्त्री को बात-बात पर गुस्सा आता है या उसका स्वभाव गुस्से वाला है तो उसके चरित्र पर विश्वास नहीं किया जा सकता। जिन महिलाओं के पैर के पीछे का हिस्सा काफी मोटा और उठा हुआ होता है और उस भाग की नसें उभरी हुई होती हैं, तो ऐसी महिलाओं से दूरी बनाकर रखें। यह घर के लिए शुभ नहीं मानी जाती। घड़े के आकार की पेट वाली महिला का पूरा उम्र गरीबी और दरिद्रता में गुजरता है। यदि महिला का पेट अधिक लंबा और गड्ढेदार है तो यह अशुभता की निशानी है। यदि किसी महिला का कद लंबा है और उसके होठों के ऊपरी हिस्से पर अधिक बाल हैं, तो ऐसी महिला पति के लिए अशुभ मानी जाती है। कानों में अत्यधिक बाल वाली स्त्रियां घर में लड़ाई झगड़े की वजह बनती हैं।
मोटे और चौड़े दांत वाली महिला जिसके दांत मुंह से बाहर निकलते हुए नजर आते हैं तो वह महिला ताउम्र दुखी और परेशान रहती है। महिला के मसूड़ों का काला होना भी दुर्भाग्य की निशानी माना जाता है। जिस महिला के हाथों की नसों में उभार आता हो और हथेलियां चपटी हो तो ऐसी महिला को सुख और धन नसीब नहीं होता। छोटी गर्दन वाली महिला अपने निर्णय के लिए दूसरों पर निर्भर रहती है। चार अंगुलियों से ज्यादा लंबी गर्दन होने पर महिला अपने ही वंश का विनाश कर बैठती है। इस आर्टिकल का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। यह आर्टिकल उन लोगों के लिए लिखा गया है जो ज्योतिष शास्त्र पर यकीन रखते हैं। ज्योतिष शास्त्र में मनुष्य की शारीरिक बनावट से उसके स्वभाव के बारे में बताया जा सकता है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।